Hello everyone, सभी का welcome एक बार फिर से home science वे चार्ली में और जो लोग जग रहे हैं उनको good evening और जो लोग सो गए हैं उन सभी लोगों को good night जो लोग सो गए हैं वो लोग सुबह देखेंगे तो वीडियो आच की है आपकी जो BPSC का एक्जाम हुआ था PGT home science का कल ही हुआ था भी 15 दिसंबर को और आज ही आपकी आंसर किया चुकी है तो इसमें question है आपके subject से related जो है इसमें 80 question है पूरे 80 ठीक है तो हम अपने subject वाले question करेंगे general studies जिसमें हम लोग नहीं कर रहे है ठीक है बिना time waste के हुए फटाफट से answer की जितने भी answer है आपके as per answer की है और जो answer की जारी की कहां से BPSC से मतलब की विहार public service commission के दौरा ठीक है तो time waste नहीं करेंगे फटाफट से देखेंगे एक चीज़ और मैं पहले से mention कर दे रही हूँ कि अभी आज का network बहुत खराब है बहुत खराब है तो मैं भी ये वीडियो मैं upload तो अभी कर दूँगी लेकिन हो सकता वीडियो ना upload हो पाए तो अगर वीडियो आप लोग को morning में मिले तो आप लोग समद जाना ठीक है कि मैं इस वद गूड इवनिंग गूड नाइट क्यों बोल रही हूँ तो चलिए फटा-फट से question स्टार्ट करते है पहला question है इसमें 71 से start है आपका subject वाला ठीक है तो निम्लकित में से कौन सा micronutrient है कार्बो हाइडरेट है कार्बो हाइडरेट है कैल्शियम है प्रोटीन है उपरिक में से एक से अधिक है कि उपरिक में से कोई नहीं इसमें जो आपका answer की के तहट answer जो दिया गया वो है आपका उपरिक में से एक से अधिक तो यहाँ पर D answer हमारा correct हो जाएगा फिर next है निम्लकित में से कौन सा खाने के लिए सूप्ष में विज्यानी खत्रा है कीडे हैं वाइरस है वीविल है उपरिक में से एक से अधिक या उपरिक में से कोई नहीं आप लोग इस answer में देख पा रहे होंगे मतलब option में कि यहाँ पर पहली चीज तो पांच answer आने लगे हैं पांच option आने लगे हैं पहले तो चारी होते थे बट बीपेसे के exam में यह देखने को मिलेगा कि 5 option आने लगे हैं हला कि 5 अब और भी exam में रहते हैं बट इनके questions में maximum आपको 5 option वाले ही question मिलेंगे ठीक है और इसमें ये वाला जो एक answer है मतलब ये वाला जो एक option है उपर इतमें से एक से अधिक ये बड़ा उल्जाओ है तो इसको हम भी बहुत ध्यान से देखना है अभी हो सकता है और भी upcoming exams जो है उनमें भी आए ये ठीक है फिलाल तो आपका 74 का जो answer हो जाएगा वो हो जाएगा आपका virus ठीक है इसमें answer देखे मैं ऐसे कर के लिए चल रही हूँ मतलब 71 के बाद 74 आएगा numbering में मच जाएगा आप लोग question देखेंगा ठीक है यूकि मुझे जिस तरीके से easy पड़ा है मैंने उस तरीके से ppt में add किया है इसको फिर next question है विश्वसाथ संगठन यानि की WHO ने स्वास्त को किस प्रकार की पूर्ण अवस्था की इस्तिती में परिभाशित किया है WHO की definition एक तरीके साब से पूछ रहे हैं तो एह है आपका अध्यात्मिक कल्यान यानि की spiritual health की बात हो रही है फिर मांसिक, शारिडिक और समाजिक कल्यान फिर रोग का अभाव उपरित्म से एक से अधिक उपरित्म से कोई नहीं इसमें भी जो आपका अंसर हो जाएक अब हो जाएक आपका उपरित्म से एक से अधिक क्योंकि WHO ने जो definition दी है वो आपकी spiritual health की बात करता है mental, physical, social उसकी well-being की बात करता है और रोग के अभाव की भी बात करता है ठीक है तो उनकी definition में आपको पता ही है कि आपका mentally, physically, spiritually इसके बाद emotionally सब तरीके साथ को healthy रहना है ना कि सिर्फ disease का मतलब आपकी body में disease की absence ही मतलब पूरी तरीके साथ healthy माने जाएंगे ठीक है अगर बीमारिया नहीं है तो भी आप निरोग नहीं माने जाएंगे ठीक है अगर आपका socially, mentally और physically आप healthy नहीं है तो ठीक चलिए अभी next question है हमारा पास्चुरी करड, पास्चुराजिशन की बात हो रही है आपकी पास्चुरी करड में तापमान को किस प्रकार रखा जाता है 100 degree Celsius पर या 100 degree Celsius से नीचे उपरियूक में से अधिक या उपरियूक में से कोई नहीं इसमें answer होगा आपका C मतलब की 100 degree Celsius से नीचे क्योंकि पास्चुराजिशन का जो आपका temperature होता वो कितना होता है 66 degree Celsius ठीक है फिर next है हमारा निमन में से कौन सा भोजल प्रोटीन से संब्रिद माना जाता है आपका आम है, डाले है, मक्का है उपरियूक में से एक से अधिक है, उपरियूक में से कोई नहीं बहुत अच्छा question है आपका जो आपकी pulses, डाले हैं जितनी भी तरह की वो सब भी आपकी protein rigid होती है फिर next है, फल जैसे Christmas, आलू बुखारा, अंजीर खुबानी, नाश पाती और आणू को किस प्रकार संदक्षित किया जाता है preservation की बात हो रही है आप ठीके, कैसे फलो को संदक्षित किया जाता है, निरजली करड यानि कि dehydrate करके, सुखा करके यानि उसको dry करके या डिबबा बंदी इसके बाद डिबबा बंदी करके या फिर उपरित में से एक से अधिक या उपरित में से कोई नहीan, तो इसमें आपको सबी को पता है कि ये सब चीज़ें क्या कि जाते हैं, इन सबी उम्र के अनुसार पर्याप्त से कम हो मतलब की जो height है बच्चे की वो जिस उम्र का बच्चा है उसके according उसकी height ना हो तो उसे dash कहते हैं, क्या कहते हैं मराशमस कहते हैं, wasting कहते हैं, stunting कहते हैं उपरित में से एक से अधिक या उपरित में से कोई नहीं तो ऐसे में क्या होता, अगर कोई बच्चा मालो 5 साल का है नेक्स है और पैपसिन एंजाइम किस तीज को डाइजिस करने में वादद करता आपके प्रोटीन के ऊणसी विटामीन की ज़रौत होती है स्वस्थ एपिथिलियम की जो आपके एपिथिलियम टीस्यू होते है सामान दृष्टी की यानि नॉर्मल विजन जो आपका होता है व तो अच्छा-चा काम है, वो किसका है आपका विटामिन-ए का है, ठीक है, और इस टाइम आप विटामिन-ए घूप सारा ले सकते हैं, और इंज आ रहा है, पपीता आ रहा है, गाजर आ रही है, खुब हरी सबजियां आ रही है, खुब लाल पीली आपकी समला मेरे चाहिए, खुब अच्छे से हरी सबजियां खाईए और विटामिन A की जो है भरपूर एक्दम जितनी भी जरुरत है आपके शरीर में उसको पुरा मेंटेन किये रही है फिर नेक्स्ट है प्रगत शील स्रिंखला में क्रमानुसार सुसंगत बदलाओ को डैश कहते हैं मतलब की क्या है प्रगत शील की बात है डेवलप हो रहा है कुछ ठीक है तो क्या हो रहा है एक सीक्विंस में हो रहा है ठीक है और वन बाई वन मतलब क्या बोलते हैं वन बाई वन हो रहा है ठीक है और सुसंगत मतलब बहुत व्यवस्थित तरीके से हो रहा है उसको क्या कहते वृद्धी कहते हैं विकाश, परिपक्षता या उपरित्म से एक से अधिक या उपरित्म से कोई नहीं यह जो चीज है आपकी इतनी अच्छी से हो रहा है, यह होता है आपके development यानि की विकाश में किस में होता है, development जो आपका होता है वो एक sequence में होता है, एक systematic way में होता है यहाँ पर B answer आपका correct हो जाएगा कितना ही आसान कुश्चन है हमारे लिए लेकिन ठीक है अभी तो glucose है, lactose है, fructose है, उपरित्म से एक से अधिक है, उपरित्म से कोई नहीं है तो यह बास सभी को पता है आपका glucose, fructose और galactose यह आपका जो है क्या है, यह आपका monosaccharide है, बज गया आपका lactose जो आपका milk में पाया जाता है, यह है आपका disaccharide, ठीक है फिर next है, पके हुए starts का पाचन कहां सुरू होता है, यह question आपका TGT 2016 में I think पूछा गया था हाँ, तो मुँ में होता है, पेट में होता है, यहाँ पर start की बात हो यह शुरू कहां से होता है, छोटी आप में होता है, उपरित में से एक से अधिक, यह उपरित में से कोई नहीं, तो सभी को पता है कि mouth से start हो जाता है आपके, जिससे saliva में, saliva और starch आपस में मिलते हैं, वह सबी question में जहां भी 5 option है वहाँ पर उपरियुक्त में से एक से अधिक और उपरियुक्त में से कोई नहीं ये दोनों हर जगए add है ठीक है तो यहाँ पर जो answer आएगा आपका वो होगा आपका सीखना learning की बात हो रही अधिगम यहाँ पर हो रहा है क्या हो रहा है अधिगम हो रहा है इसका answer आपका अगर यहाँ पर अधिगम भी दिया गया होता तो हम अधिगम के साथ जाते है ठीक है फिर next है एक शामान शिशू का वजन किस समय तक दूगना हो जाता है तीन महीने में छे महीने में नौ महीने में उपरियोक में से एक से अधिक उपरियोक में से कोई नहीं तो यह भी question बहुत famous है और बहुत बहुत बार आप लोगों के आंक पिसान में सब्या होगा six month में बच्चे का वजन कितना हो जाता है दो गुना हो जाता है फिर next है तीन महीने की उम्र में कौन सा क्रियात्मक विकास माइल स्टोन शिशू हासल कर लेता है मतलब बच्चा जब तीन महीने का तो वो इन में से कौन सा काम कर सकता है वो पीट से पेट और पेट से पीट की तरफ पलट सकता है एक वयस के सारे बैट सकता है अपने सिर को संभाल सकता है, उपरियुक में से एक से अधिक, चीक है, इसमें क्या कर सकता बच्चा जब 3 months का रहेगा तो वो अपने सिर को संभाल सकता है, यही एक काम बेचारा कर पाएगा अभी तक तो है, फिर नेक्स्ट है, राष्ट्रिय प्रतिरक्षर सारेडी की अनु यह जो आपका MR का टीका होता है, इसको MMR भी बोलते है, ठीक है, मीजल्स, मम्स, रुबैला, ठीक है, तो यह आपका इसको MR यहाँ पे लिखा हुआ, तो यह खसरा रुबैला का टीका 9 months में बच्चे को लगाया जाता है, और जब बच्चा जैसे ही पैदा होता है एकदम से अभिवक्त करते हैं, या कूकू करना, जिसको हम लोग कुइंग बोलते हैं, उप्रिक में से एक से अधिक, उप्रिक में से कोई नहीं, इसमें टेलिग्राफिक स्पीच का मतलब क्या होता है, कि बच्चा क्या करता, एक या दो सब्दों के सरल वाक्यों को आराम से वो बोल नहीं इसमें जो आंसर है आपका क्या कर रहा है बच्चा फिंगर्स का इस्तिमाल कर रहा है ठीक है फिंगर्स के सारे पुरे हाथ से पकड़के हथेलियो और फिंगर्स का इस्तिमाल करके वो क्या कर रहा है विकास कर रहा है एक तरीके से, कुछ activity कर रहा है, ऐसे को हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं, क्रियात्मक विकास कर सकते हैं, चाहिए आप motor development, ठीक है, C answer correct हो जाए गया, फिर next है हमारा, जब शिशू स्वस्थ व्रिद्धी के, ये वाला हम लोग कर रहा है, जब शिशू स्वस्थ व्रिद्धी के नमूने से पिछड़ जाता है, तो चार्ट में उसका विकास वक्र क्या दरसाता है, नीचे की दिशा, उपर की दिशा, या सपाट, या उपरिद्मे से एक से अधिक, या उपरिद्मे से कोई नहीं, तो जाहिर सी बात है जब बच्चे की वृद्धी नहीं हो पाई है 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 बच्चे की तो ग्राफ किस तरफ की दिशा में जाएगा उसका नीचे की दिशा जाता है करीब 10,000 एक सेकने शायद मैं बहुत जल्दी जल्दी बोल रही हूं मैं क्या कुरूँ इतनी अच्छे-चे कोश्चिन है मैं बहुत एक्साइटेड हूं मैं सारी कोश्चिन को ले करके और अभी मैंने सिर्फ यहां पर 40 कोश्चिन ही आइड किये हुए हैं मैंने आपके 10,000 तक की शब्दों सीख लेता है फिर नेक्स्ट है मानो विकास सूच कांग इंडेक्स किसका सूच कांग है जीवन प्रत्याशा का साक्षरता का प्रतिव्यक्ति सकल रास्ट्री आय का उपरिक में से एक से अधिक उपरिक में से कोई नहीं मैं तो ठक जा रही हूं लाइफ एक्सपेक्टेंजी इसके बाद लिटरेसी भी देखी जाती है और पूरी सकल ग्रॉस इंकम भी देखी जाती है तो यहापर डी आंसर मारा करेक्ट हो जाएगा फिर है आपका 94 वाला विद्याले पूर बच्चों के अहार में किस पहलू पर जोड दिया जाना चाह जो आपके pre-schoolers होते हैं उनके आहार में किस चीज़ पर जादा ध्यान देया जाना चाहिए बनावट स्वाद गंद वर रंगों में विवित्ता मतलब उनका भोजन ऐसा होना चाहिए जिनकी बनावट उनका texture, taste और जो भी smell है उसमें काफी diversity हो अलग-अलग तरह का हो तो ज बच्चा दोनों में अच्छे से balance करके खा सकें फिर next है मिठाई, ice cream और fast food के उभोग पर सही हैं आप क्या कर सको जो बच्चा मिठाई, ice cream, fast food इस सब चीज़े खा रहा है उस पर थोड़ा सा control लगा पाएं वो बहुत जादा ना खा पाएं थोड़ा बहुत खिला सकते हैं बट ऐसा नहीं हो कि बच्चा बिस fast food पे ही बिल्कुल dependent है तो इसमें जो answer होगा आपका इसमें भी आपका होगा उपरिक में से एक से अधिक क्योंकि आपका ये उपरिक तीनों होगा ठीक है ABC तीनों चीज़े आपको ध्यान में रखने हैं फिर next है विस उसात संगठन शिक्स मन तक breastfeeding बच्चे की मतलब mother breastfeeding कराना compulsory किया गया है by WHO ठीक है फिर next है 95 खाद मार्ग दर्शक पिरामिड में किस खादेवर्ग को सबसे छोटा seeds tip पर अस्थान पाना चाहिए इस तरीके से बनताना है खादेवर्ग फिर ऐसे से डिवाइट करते हैं जो food आपको सबसे कम मात्रा में रखनाने वसा और चीनी दाले और फलिया मान सुतपाद उपरिक में से एक से अधिक उपरिक में से कोई नहीं तो सभी को पता है वसा और तेल को और चीनी को मतलब जो मीठी कीज़े हैं उनको हम लोग सबसे कम उसमें रखते हैं पिरामिड पे सबसे उपर अस प्रोटीन उर्जाक को पोछन हो जाएगा तो बच्चे को मरास में स्या क्वासियोर कर हो सकता है रक्त की कमी होगी तो मतलब अगर आयरन की कमी आप करेंगे तो एनीमिया हो सकता है विटामिन ए वाले फूड अगर आप बच्चे को नहीं दे पार है तो बच्चे में नाइट ब्लाइडनेस भी हो सकती है नेक्स कोश्चन है निम्लखित में से कौन सी किशोरा वस्था में खान पान समंदी विक्रती है जिसमें जिससे ग्रस्त रोगी बार-बार खाने लगता है अतिधिक खाता है और उल्टी अथवा विरेचकों के उपियोग द्वारा पेट साफ करता है मतलब की Adolescence का एक डिसॉडर आप कह सकते हो psychological disorder है जिसमें बच्चा क्या करता है बच्चा का मतलब Adolescence किशोर क्या करता है किशोर कोई भी वो बार-बार खाना तो खाता है और काफी ज़्यादा ज़्यादा खाना खाता है लेकिन उसको क्या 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 दवाईयां खा ल फिर नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्या है आपका ये वाला कुस्चिन है, एक पोशन का विस्ष्ट छेत्र जो बिमारियों में पोशर संबंदित है, उसे डैश कहते हैं, नैदानिक पोशर, पोशन थेरपी, या फिर आपका डाटेटिक्स, या उपरविक में से एक से अधिक, इस की विटमिन C की कमी है, की उसको, मतलब तमाम तरह की जो diseases होती है, वो सब चेक किया जाता है, फिर उस तरह की उसको थेरपी दी जाती है, मतलब जिस भोजन की, जिस न्यूटियन की कमी रहेगी, वो न्यूटियन से उसको दिये जाएंगे, और डाटेटिक्स क्या है, डाट मतलब कब्ज के दौरान क्या लेना चाहिए अधिक रेशे युक्त अहार अधिक वसा युक्त अहार ओरल रहाइड़ेशन सॉल्यूशन यानि कि ORS का खोल उप्यूक्त में से एक से अधिक उप्यूक्त में से कोई नहीं सभी को पता है कि high fiber food लेना चाहिए यानि कि अत्य दिक रेशे युक्त अहार लिया जाना चाहिए जब किसी को constipation के दिकत हो फिर next question है कम भारवाले वेक्तियों का body mass index क्या होता है body mass index मतलब आपका BMI जो होता है BMI का formula आप लोग comment section में बताना तो क्या होता है BMI जो उसका index है कम भारवाले वेक्तियों कि कितना होगा 18.5 से कम या 18.5 से कम या 20 से कम या उपरिक में से एक से अधिक या उपरिक में से कोई नहीं तो जो कम भारवाले वेक्ति होंगी मतलब कि underweight की बात हो रही है उनका BMI अगर 18.5 से कम आ रहा है तो इसका मतलब यह है कि वो कम भारवाले वेक्तियों यानि कि underweight है ठीक है BMI का formula आप लोग बताईएगा comment section में BMI कैसे निकालते हैं फिर next है नरम आहार soft diet की बात हो रही है तो soft diet क्या है ठोस पर नरम भोजन है हलके मसाले युक्त भोजन है रेशे और गयस बनाने वाले खादेपदार्थ नहीं होते है ऊपरोक में से एक से अधिक या उपरोक में से कोई नहीं इसमें जो आंसर है आपका वो है आपका D यानिकी उप्रविक में से एक से अधिक क्योंकि जो आपके soft diet होती है उसमें ये तीनों चीजे included होती है थो साहर दिया जाता लेकिन थो साहर का मतलब उसमें दाल चावल सबजी ऐसे रहती है तो इसलिए हमारा उप्रविक में से एक से अधिक आंसर correct होगा फिर next है अधिक वजन वह इस्तिती है जब शरीर का वजन वांशित वजन से 20% अधिक होता है उम्र लंबाई और लिंग के अनुसार माध्य मानक वजन से 10-20% अधिक होता है C है आपका वांशित वजन से 10% कम होता है उप्रविक में से एक से अधिक या उप्रविक में से कोई नहीं तो अधिक वजन की स्तिती वो होती है या फिर आपका सकती ओबिसिटी एक तरीके साब से पूछ रहे है जब उम्र लंबाई और लिंगे के अनुसार जो मानक वजन होता है उसे 10-20% जादा वजन होता है तो आपका अधिक वेट माना जाता है मतलब की जो आपका age है आपकी height है और आपका जो gender है उसके हिसाब से अगर आपका वजन 10 से 20 परसंट से ज़्यादा है तो आप अधिक वजन की सिती में आएंगे ठीक है फिर next है निम्न में से कौन सा गयर मानो संसाधन है गयर मानो संसाधन मतलब की मानूवी संसाधन नहीं है यह तरिक है तरिक है pirates कि मनी होती वह आपका गयर मानूवी संसाधन है फिर हमारा next है संसादनों की विशेस्ता को चिनहित कीजिए जो resources होते हैं उनकी क्या विशेस्ताएं होती है सुलवता है, उपयोगिता है विनिमेता है, उपरविक में से एक से अधिक उपरविक में से कोई नहीं इसमें आपका तीनों answer सही होगा मतलब की जो resources होते हैं वो सुलव भी होते हैं, उपयोगि भी होते हैं और विनिमेता भी होती है, ठीक है तो यहाँ पर D answer करेक्ट होगा की उपरविक में से एक से अधिक फिर next है next फिर से है 104 number question है प्रबंधन में यह सुनेश्चित करना की कारेकलाप वांशित फल पडान कर रहे हैं उसे dash कहते हैं मतलब कि आपने कुछ manage किया है, management किया है, plan किया है उसमें जो कारिक्रम हो रहा है वो कारिक्रम हूब हूँ ऐसे हो रहा जैसे आपने plan किया था और वही same same output बिया रहा जो आपने सोचा था ओसे term को क्या कहा जाएगा? νियोजन कहेंगे, नियंत्रण कहेंगे, आयोजन कहेंगे नियंत्रण का मतलब क्या है? कि आपने जैसा plan किया था वही output आ रहा है इसका मतलब आपका पूरा management है वह बिलकुल control में है ठीक है? जैसा आपने सोचा वैसे ही हो रहा है, तो कैसे माली जाए गर में कोई शादी है तो अगर सब कुछ आपके मुटाबिक हो रहा है आपने जैसे सोचा था इतने guest आएंगे, ऐसे decoration होगी फिर इतने बज़े लोग चले जाएंगे, फिर इतने बज़े पर B-Answer correct हो जाएगा एक साथ नमबर का question है धन के उपियों के लिए नियोजन का सबसे आम तरीका है आम तरीका मतलब एकदम से local कह सकते हो आप तो record रखना या लेखा या budget या उपरिक में से एक से अधिक उपरिक में से कोई नहीं धन के उपियों का सबसे आम तरीका क्या है आपका घर में हम क्या करते है बजट बनाते है तो बजट आपका सबसे आम तरीका होगा क्योंकि usually हम घर में बजट बनाते है कितना पैसा खर्चा होगा इतना पैसा फीस में जाएगा इतना पैसा सबजी में जाएगा है न ये सब तो आम तरीका आपको budget बनाना है फिर next है, समय के प्रभावी तरीके से प्रबंधन में कौन सी इस्थिती मदद करती है ठीक है, प्रभावी तरीके से प्रबंधन में मदद कौन करती है, चरंभार अवधी या आपकी जो है उपरित्म से एक से अधिक, मतलब यह जो तीनों चीज़ें आपकी peak load है, risk period है और कारिवक्र है, यह तीनों चीज़ें प्रबंधन में आपके मदद करती है, फिर से next है, वह कौन सी आया है, जो सेवाओं तथा माल के स्वामित एवं उपयोग के फलसरूप संतोस देती है, income से related कोई भी एकर question आ रहा है, तो बड़ा अच्छा keyword है आपका संतोस, इसका मतलब satisfaction, ठीक है, तो यह कहां से मिलता है, मानसी काय से, वास्तवी काय से, अप्रतेक्षाय से, कुपरित्म से एक से अधिक, कुपरित्म से कोई नहीं, यह जो आपका होता है, सेवाओं और माल के, मत गैस चूला खरीट के लाए, आपका AC बहुत अच्छे से काम कर रहा है, बिजली बहुत कम खा रहा है, गैस आपकी बहुत अच्छे से चल रहे है, खाना जल्दी पक रहा है, है ना बहुत अच्छा सब कुछ चल रहा है, तो आप क्या बोलोगे, कि इसमें पैसा ज़रूर लेकिन इसका जो मतलब utilization वो बड़ा बहतरीन है AC बहुत अच्छे से काम करी है पुरा एकदम room में cooling बहुत अच्छी हो रही है सब कुछ बहुत अच्छा हो रहा है तो इसको हम लोग psychic income मुलते हैं हम मानसिक रूप से संतुष्ट feel करते हैं आपको ठीक है तो यह आपकी psychic income के अंदर करताएगा फिर next है कारे में सरली करण करने के लिए कौन सा परिवर्तन का अस्तर मददगार है वर्क सिंप्लिफिकेशन की बात हो रही है तो भंडारण अस्थान और प्रियुक्त उपकरणों में परिवर्तन जो आपका भंडारण मतलब की storage है और जो आप instruments है sorry, equipments है जो उनमें आप क्या करो उनमें आप परिवर्तन कर दो फिर दूसरा अंतिमुत्पाद में परिवर्तन मतलब की जो खाने की चीज़े, ready to eat वाली चीज़ें आप अपने, मतलब सामिल कर लो अपने कीचन में like वेडली का better आता है, डोसी का better आता है केक बनाने का better आता है पूरा तो उसको आप गोल करके तुरंद बना दो इसको बोलते हैं अंतिमुत्पाद में परिवर्तन फिर हाथ और शरीरी गतियों में परिवर्तन फिर और D है आपका उपरिवर्तन से अधिक और E है आपका उपरिवर्तन से कोई नहीं तो यह जो तीनो परिवर्तन आपके दिये गए हैं यह तीनो चीक है तो यह तीनो आपके जो है कारिसरली करण में मदद करने के लिए मददगार हैं ठीक है तो यहाँ पर आंसर होगा आपका उपरिक में से एक से अधिक, इस आंसर करें ठीक होता है चली अब नेक्स पर आते हैं उनी रेशे का प्रोटीन क्या कहलाता है? बहुत अच्छा अते हैं मिन्हें पुरत से यह साँ आगें पिल्पली पूलाई है कितने 40 question कर लिए हैं हमने अब 40 हम लोग कल करेंगे चीज़ए 40 कब करेंगे कल करेंगे चलिए आप लोग देखना आप ये कितने questions सही हैं और जिन्गोंने exam नहीं दिया वो अपने आपको analysis कर लेंगे कितना question का सही होड़ा है कितना नहीं सही हो रहा है अच्छे से आप देख लीजे और अभी कल सुबह, कल संडे है कल हम लोग शाम को या दिन में जब भी मुझे समय मिलेगा मैं अभी रात को ही बना के पिपिटी और तुरंत आप लोगों को आगे की जो 40 कोशन उसकी भी कर लेंगे तब तक के लिए चलिए गुड नाइट और अगर वीडियो दिन में अपलोड होती है मतलब अभी नई अपलोड हो पारे तो उसके लिए सबी को गुड नाइग चलिए बाए बाए टेक केर मिलते हैं दूसरी वीडियो में आगे के कोशन के साथ ठीक है बाए बाए